Hello friends, welcome to study everyday Vijay sir. दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के टॉप क्वेश्चन की, जो आपके बार बार EXAM में पूछे जाते हैं। दोस्तों ये रीजनिंग के ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार क्वेश्चन आपके EXAM में पूछे जाते हैं और ये EXAM के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों दिया है, कुछ समीकरण एक विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर अनुत्तरित समीकरण का सही उत्तर ज्ञात कीजिए। ठीक है, यदि नाइन स्टार सेवन बराबर कितना दिया हुआ बत्तीस और तेरह स्टार सात बराबर एक सौ बीस, सत्रह स्टार नौ बराबर दो सौ आठ, तो उन्नीस स्टार ग्यारह बराबर क्या होगा। दोस्तों स्टार की जगह ये नहीं कि यहाँ पर मल्टीप्लाई ही करना है, स्टार की जगह आप कोई भी कर सकते हैं, कुछ भी मल्टीप्लाई कर लीजिए, प्लस कर लीजिए, भाग गुणा जोड़ घटाना कुछ भी लिख सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सर्वप्रथम अगर हम जैसे आपका पहला स्टेप दिया है, पहला स्टेप लिखेंगे नौ, यहाँ पे जो स्टार लिखा हुआ है सेवन लिखा हुआ है आपका बराबर बत्तीस लिखा हुआ है। ठीक है, तो हमें ये बत्तीस कैसे लाना है, ये नौ और सात का मल्टीप्लाई करेंगे तो बत्तीस तो आएगा नहीं, क्योंकि नौ सत्ते तिरसठ होता है। तो स्टार की जगह हमें क्या कर दें कि यहाँ पर बत्तीस आ जाए। दोस्तों अगर हम यहाँ पर देखिए क्या ट्रिक बता रहे हैं, नौ का स्क्वायर और सात का स्क्वायर कर दे माइनस में, नौ का स्क्वायर माइनस सात का स्क्वायर कर दे, नौ का स्क्वायर कितना हो दोस्तों इक्यासी होता है, माइनस सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा। ठीक है, बराबर कितना आ जाएगा, तो बराबर आपका बत्तीस आ जाएगा ना, बिल्कुल आ जाएगा। इसी प्रकार अगले स्टेप में कर लीजिए, अगला क्या दिया हुआ है, तेरह स्टार दिया हुआ है, सात बराबर एक सौ बीस दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो तेरह का क्या कर लेंगे, वर्ग कर लेंगे। तेरह का वर्ग क्या होता है दोस्तों एक सौ उनहत्तर होता है, माइनस सात का वर्ग उनचास होता है, एक सौ उनहत्तर में उनचास माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, कितना आ जाएगा आपका तेरह और कितना आएगा एक सौ बीस आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे तीसरा स्टेप क्या कह रहा है, सत्रह स्टार नौ दिया हुआ है बराबर आपका दो सौ आठ दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो सत्रह का वर्ग करेंगे कितना होता है, सत्रह का वर्ग दोस्तों क्या कितना होता है दोस्तों, सत्रह का वर्ग आपका कितना हो जाएगा, बराबर यहाँ पर लिख सकते हैं सत्रह का वर्ग आपका दो सौ नवासी हो जाएगा। ठीक है, दो सौ नवासी माइनस नौ का वर्ग कितना हो जाएगा, एक सौ इक्यासी होगा, इसको माइनस करेंगे दो सौ आठ आ जाएगा। ठीक इसी प्रकार आपको करना क्या, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, उन्नीस और स्टार कितना पूछा गया, ग्यारह का, ग्यारह का पूछा गया, क्या आएगा दोस्तों, तो उन्नीस का यहाँ पे अपन क्या करेंगे, वर्ग कर लेंगे। उन्नीस का वर्ग क्या होता है तीन सौ इकसठ होगा, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस होता है, क्या करेंगे उन्नीस का वर्ग कर लेंगे और ग्यारह का वर्ग कर लेंगे, इनमें माइनस कर देंगे। ठीक है, तो एक सौ इक्कीस से माइनस कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस आएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा, डी सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। यहाँ पर दे, देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि पचासी गुणे पाँच, यदि पचासी गुणे पाँच माइनस तीन बराबर बीस दिया हुआ तथा अठारह गुणे दो माइनस एक बराबर दस हो, तो सौ गुणे बीस माइनस पाँच बराबर क्या है। दोस्तों यहाँ पे आपका दिया हुआ है पचासी Multiply five minus three equal to twenty दिया हुआ है। दोस्तों रीजनिंग में बहुत ही सरल तरीके से बताता हूं, तो आप टेंशन मत लीजिए, आपका वीक है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डीप को लेकर चलेंगे तो आपसे भी सोल्यूशन बन जाए। कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में बताइए, कोई भी कंसेप्ट आपका क्लियर नहीं है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। पचासी ये तो बीस हमें कैसे लाना है। और आपका सेकंड क्या कह रहा है, सेकंड आपका कह रहा है कि अट्ठारह है गुणे दो माइनस एक बराबर दस है। अब ये बताइए हमें ये बीस कैसे लाना है। पचासी में पाँच का गुणा कर लेंगे तो ये बीस तो आएगा नहीं। सर्वप्रथम करना क्या है, आपको मल्टीप्लाई की जगह क्या करना है, भाग कर लेना है, और माइनस की जगह क्या कर लेना है, प्लस कर लेना है। अगर आप ये भाग कर लेंगे तो पचासी में पाँच का भाग कर देंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, कितना आ जाएगा, पंद्रह सत्रह पना पचासी, तो आपका सत्रह आ जाएगा। मल्टीप्लाई के जगह भाग कर लेना, गुणे के जगह भाग कर लेना है। और पचासी में पाँच का भाग कर देंगे तो सत्रह पना पचासी सत्रह आ जाएगा। यहाँ पे माइनस की जगह प्लस कर लेंगे तो सत्रह प्लस तीस हो जाएगा, तो आपका कितना आ जाएगा दोस्तों, बीस आ रहा है ना। तो इस टाइप से रीजनिंग हम सॉल्व कर सकते हैं। इसी प्रकार अठारह है तो मल्टीप्लाई की जगह आपको भाग का चिन्ह लगाना है, माइनस की जगह आपको प्लस का चिन्ह कर देना, क्योंकि हमें दस लाना है दोस्तों, ठीक है। अठारह का दो से भाग कर देंगे कितना आएगा, नौ दूनी अठारह, नौ आ जाएगा। नौ में प्लस एक कर देंगे तो आपका दस आ जाएगा दोस्तों, बिल्कुल आ जाएगा दस। तो ठीक इसी प्रकार आपको क्या करना है, जो क्वेश्चन में पूछा गया है, क्या पूछा गया है, सौ का multiply hundred multiply twenty minus five की वैल्यू हमें निकालना है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई के जगह भाग कर देना है, माइनस के जगह प्लस कर देना है। तो भाग कर दिए ना, भाग कर दिए तो बीस पंचे कितना हो जाएगा, सौ, यानी कि यहाँ पर पांच बार भाग जाएगा। और यहाँ पे प्लस कितना दिया है, पांच कर देंगे इसको, तो पांच पांच कितना हो जाएगा दोस्तों, दस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपके EXAM में पूछे जाएंगे तो आप फटाफट सॉल्व कर लेंगे। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन दोस्तों, आपका क्वेश्चन है धूम्रपान करने वाले यानी कि स्मोकर्स, वकील और धूम्रपान नहीं करने वाले नॉन स्मोकर्स। दो, दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो आपको कहीं और सोचने की जरूरत नहीं होती है, जो क्वेश्चन दिया हो जाता है उसी में से सोल्यूशन निकाला जाता है। जैसे धूम धूम्रपान करने वाले स्मोकर्स वकील, यानी कुछ वकील धूम्रपान करते हैं और कुछ वकील धूम्रपान नहीं करते हैं। तो धूम्रपान करने के लिए पहला क्या जाएगा ऑप्शन देखिए, ये मान लीजिए दोस्तों क्या हो गया, ये हो गया आपके वकील हो गए, ठीक है, ये आपका वकील हो गया सर्किल, ये आपका वकील सर्किल हो गया एडवोकेट, ये आपका वकील हो गया दोस्तों, ठीक है, वकील हो गया ना। तो कुछ वकील क्या करते हैं, धूम्रपान धूम्रपान करते हैं, कुछ वकील नहीं करते हैं। कुछ लोग, कुछ वकील स्मोकर स्मोकर करते हैं, कुछ लोग नॉन स्मोकर होते हैं, कुछ स्मोकर कुछ नॉन स्मोकर। तो कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि वकील यहाँ पे दोनों करते हैं, कुछ स्मोकर्स हैं कुछ नॉन स्मोकर हैं, तो ये दोनों में आ जाएगा, वकील दोनों प्रकार के हैं। तो इस टाइप का सर्किल आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन दोस्तों। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नीचे दी गई प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। अब देखिए आपके क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तिरासी दिया हुआ है, अनुपात में क्या दिया हुआ, 25 दिया हुआ है और समानुपातिक कितना दिया दोस्तों, 29 दिया हुआ है और अनुपात हमें निकालना है क्या आएगा, ठीक है। यानी कि जो इसका बॉन्डिंग इससे है वही इसका बॉन्डिंग यहाँ से होगा, संबंध होगा। अब यहाँ पे देखिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे तिरासी का और 25 से कोई संबंध ही नहीं आ रहा है, संबंध हमें स्थापित करना है दोस्तों। संबंध कैसे है, 8 और 3 में डिफरेंस कितने का है, डिफरेंस यानी अंतर, यानी बड़ी वाली संख्या का छोटी वाली संख्या में माइनस करना है। इन दोनों का अंतर कितना आ रहा है दोस्तों, 5 आ रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे 25, अगर हम 5 का वर्ग कर देंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, 25 आ जाएगा आपका, बिल्कुल आ जाएगा। इसी प्रकार हम यहाँ पे भी करेंगे, उनतीस, उनतीस कर लेंगे तो 29 का डिफरेंस कितना आ जाएगा। डिफरेंस क्या होता है दोस्तों, बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाना, डिफरेंस अंतर ये होता है। तो 9 में से 2 घटाएंगे 7 आ जाएगा, 7 का वर्ग करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, उनचास आएगा। यहाँ पर कौन सा आएगा, उनचास आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ऐसे क्वेश्चन अगर आपके EXAM में पूछे जाएंगे तो आप फटाफट सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों EXAM में आया हुआ क्वेश्चन है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आपको रीजनिंग में कहीं भी डाउट हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। कोई भी चैप्टर आपके रीजनिंग का डाउट होगा, मैथ्स का डाउट हो रहा है तो दोनों मैथ्स और रीजनिंग के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है अगर माइंट एम आई एन टी को 3940 लिखा जाता है तो टैली का कोड क्या होगा, टी ए एल ई का कोड होगा। दोस्तों सर्वप्रथम बात जान लीजिए number of A B C D. यहाँ पर आपको जानना है ए बी सी डी पे संख्या क्या होती है, ए की 1 होती है, बी की 2, सी की 3 और डी की 4 होती है। इसी प्रकार आपका क्या है, क्या दिया हुआ है, माइंट यानी कि एम आई एन टी दिया हुआ है। तो एम का नंबर जैसे ए का 1, बी का 2, सी का 3, डी का 4 होता है। इसी प्रकार एम का दोस्तों ये नंबर आपका कितना है, एम 13 नंबर पे आता है, आई आपका कितने नंबर पर आता है, 9 नंबर पे आता है, एन आपका कितने नंबर पे आता है, 14 नंबर पे आता है और टी आपका कितने नंबर पे आता है, 20 नंबर पे आता है दोस्तों, ठीक है। तो इनमें क्या करना है आपको, इनमें सर्वप्रथम आपको क्या करना है दोस्तों, इकाई का अंक लेना है। इकाई का अंक, इकाई का अंक क्या है दोस्तों, यहाँ पे ये है, इकाई का अंक क्या है 9, इसमें एक ही संख्या तो इकाई का अंक वही हो जाएगी। 14 में इकाई का अंक क्या होता है दोस्तों, 4 हो जाएगा, 20 में इकाई का अंक 0 हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपका कोड बन गया है, कोड माइंड का कोड क्या है, 3940 आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है। ठीक इसी प्रकार, ठीक इसी प्रकार हम क्या कर लेंगे, टैली का कर लेंगे, टी ए एल ई का कर लेंगे। टी ए एल ई का करेंगे तो टी कितने 20 नंबर पे आता है, ए कितना है तो 1 हो जाएगा, एल कितने नंबर पर आता है दोस्तों, तो एल आपका 12 नंबर पे आता है, ठीक है। ई का नंबर कितना होता है, 5 नंबर पे आता है, A B C D E 5 number पे आता है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए इन सभी का इकाई का अंक लेना, इकाई का अंक देखिए कौन है, यहाँ पर 0 है, ए, एक संख्या तो एक ही हो जाएगी, यहाँ पे 12 में 2 हो जाएगा, 5 में 5 का हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए जहां पर आपका 0 1 2 5 दिया हुआ आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ऐसे क्वेश्चन अगर आपके EXAM में पूछे जाते हैं तो आप फटाफट सॉल्व कर लेंगे और ये क्वेश्चन दोस्तों EXAM में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। दोस्तों अब कुछ नहीं करना है, अपने दोस्तों को लाइक और शेयर कर देना वीडियो पसंद आया हो। अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन में ऑल क्लिक कर देना है, जो भी नेक्स्ट वीडियो अपडेट होगा आप तक पहुंच जाएगा।
और आपको मैथमेटिक्स के लिए यहाँ पे जो कार्ड है मैथमेटिक्स के आप वीडियो हमारे देख सकते हैं और पिछले रीजनिंग के वीडियो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे। दोस्तों नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। अगले रीजनिंग पे टॉपिक पे मिलेंगे दोस्तों।